Hello friends and dear all intermediate students of Bihar board. Friends, मैं हूं आपका सर मिस्टर डी कुमार। सबसे पहले स्वागत करता हूं आप सभी का SSP Education Center के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में bihar board I A, I S C एवं I com के सभी छात्रों के लिए उनके एग्जाम हेतु 100 मार्क्स के हिंदी से जितने भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपके एग्जाम के लिए संभावित किए गए हैं उसका उत्तर इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में घंटी के निशान दिखेगी उसे दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके ज़रूर रखिएगा ताकि आपको हर एक आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन अप टू डेट मिलती रहेगी। दोस्तों, मैं आपको पहले ही जानकारी दे दूं, मैं आपको चैप्टर वाइज जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं उसका सीरीज़ प्रोवाइड करवा रहा हूं, जिसमें मैंने पहले वीडियो में प्रथम दो चैप्टर से जितने भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे उसका आंसर बता दिया हूं। फिलहाल इस वीडियो में चैप्टर नंबर तीसरा और चौथा उससे जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं उसका उत्तर बताने जा रहा हूं। तो तीसरा चैप्टर जो आपका है यहाँ पे देख सकते हैं संपूर्ण क्रांति, जिनके लेखक हैं जयप्रकाश नारायण जी। तो यहाँ पे पहला ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि किसे लोकनायक के नाम से जाना जाता है? तो जयप्रकाश नारायण को ही लोकनायक के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद दूसरा प्रश्न है जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ था? तो जयप्रकाश नारायण का जन्म जो है 11 अक्टूबर 1902 ईस्वी को हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए दूसरा का सही उत्तर होगा। उसके बाद तीसरा प्रश्न है कि जयप्रकाश नारायण की पत्नी का नाम था। तो इनकी पत्नी का नाम प्रभावती देवी था। ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो जाएगा। चौथा प्रश्न है जयप्रकाश जी को किसका भाषण सुनकर अमेरिका जाने की प्रेरणा मिली? तो स्वामी सत्यदेव का भाषण सुनकर उनको अमेरिका जाने की प्रेरणा मिली। ऑप्शन नंबर बी इसका उत्तर हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है फ्री प्रेस के मालिक कौन थे? तो फ्री प्रेस के मालिक जो थे वो सदानंद जी थे। ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो जाएगा। छठा प्रश्न है ब्रेन ऑफ बॉम्बे कहा जाता है। तो ब्रेन ऑफ बॉम्बे जो है वो जयशंकर दीक्षित जी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा। सातवां प्रश्न है जयप्रकाश नारायण के आई I S C की परीक्षा कहाँ से पास की? मतलब जयप्रकाश नारायण जी जो है वो I S C की परीक्षा कहाँ से पास की? तो इन्होंने बिहार विद्यापीठ से जो है I S C की परीक्षा पास की। उसके बाद आप देख सकते हैं आठवां प्रश्न, लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? तो लेनिन की मृत्यु जो है वो 1924 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौवां प्रश्न है जयप्रकाश जी मार्क्सवादी कब बने? तो मार्क्सवादी जो है ये 1924 ईस्वी में ही बने जब लेनिन की मृत्यु हुई। उसके बाद आगे दसवां प्रश्न आप देख सकते हैं फणीश्वर नाथ रेणु की पुस्तक है। तो इसमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जिसमें फणीश्वर नाथ रेणु की जो पुस्तक है वो है मैला आंचल।
तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फणीश्वर नाथ रेणु की पुस्तक मैला आंचल है। ग्यारह नंबर प्रश्न है, 1974 में बिहार प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? 1974 में जो बिहार प्रदेश के मुख्यमंत्री थे वो अब्दुल गफूर थे। बी इसका उत्तर हो जाएगा। बारह नंबर प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण का बचपन का क्या नाम था? तो इनके बचपन का नाम जो है बाउल था, बाउल। ऑप्शन नंबर सी जो है बारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण ने किस साल, कहते हैं जयप्रकाश नारायण ने किस साल छात्र आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो ये जो साल था आपका उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी था। ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो जाएगा। चौदह नंबर प्रश्न है कि जयप्रकाश नारायण के पिताजी का क्या नाम था? तो इनके पिताजी का नाम जो है वो हरसू दयाल था, हरसू दयाल। ऑप्शन नंबर बी इसका उत्तर हो जाएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंद्रह का। सोलह नंबर प्रश्न है, दिनकर जी किस लिए प्रसिद्ध है? दिनकर जी जो है वो साहित्यिक रचना के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा। सत्रह नंबर प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण को भारत की जनता किस नाम से याद करती है? तो उनको जो है लोकनायक के नाम से याद करती है, क्योंकि लोकनायक के नाम से जयप्रकाश नारायण जी ही प्रसिद्ध हैं। सी इसका उत्तर हो जाएगा। अठारह नंबर प्रश्न है कि जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति वाला ऐतिहासिक भाषण कहाँ और कब दिया था? तो इन्होंने पटना में संपूर्ण क्रांति वाला जो है भाषण दिया था पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को पटना के गांधी मैदान में। तो जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति वाला ऐतिहासिक भाषण कहाँ और कब दिया था? तो पटना में पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को। उसके बाद उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स पॉलिटिक किसकी रचना है? रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स किसकी रचना है? तो ये जयप्रकाश नारायण जी की ही रचना है। ऑप्शन नंबर डी उत्तर हो जाएगा। बीस नंबर प्रश्न है, प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ? तो प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन जो है वो उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ। ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न की उपाधि दी गई। तो ये जो है भारत रत्न की उपाधि जयप्रकाश नारायण को उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में दी गई। ऑप्शन नंबर बी इक्कीस का सही उत्तर हो जाएगा। बाईस नंबर प्रश्न है कि उर्वशी किसकी रचना है? ये सभी आप सभी को जानकारी होगा कि उर्वशी जो है ये रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना है जो महाभारत से ली गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न है कि माटी की मूर्तें रचना किसकी है? तो माटी की मूर्तें ये जो रचना है ये राम वृक्ष बेनीपुरी की है। तेईस का आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है, किसने कहा था अभी न जाने कितने मीलों इस देश की जनता को जाना है? तो ये जो कहे थे जवाहरलाल नेहरू जी कहे थे, जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। किसने कहा था अभी न जाने कितने मीलों इस देश की जनता को जाना है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि किस अस्पताल में दिनकर का निधन हुआ था? तो दिनकर का निधन जो है वो विलिंगडन नर्सिंग होम में हुआ था। Willingdon done nursing home, option number D इसका उत्तर हो जाएगा।
उसके बाद आगे आप देख सकते हैं छब्बीस नंबर प्रश्न। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि जयप्रकाश नारायण को किसका जो है दलाल कहा गया? जयप्रकाश नारायण को किसका दलाल कहा गया? तो ये जो अमेरिका का दलाल कहा गया। जयप्रकाश नारायण को जो दलाल कहा गया किसका? अमेरिका का। और अंतिम प्रश्न जो है इस चैप्टर का, संपूर्ण क्रांति का, जयप्रकाश नारायण के स्वास्थ्य पर निगरानी रखने वाले डॉक्टर का नाम था। तो जयप्रकाश नारायण के जो स्वास्थ्य की निगरानी रखते थे उस डॉक्टर का नाम जो है डॉक्टर रहमान था। ये इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं चौथा चैप्टर जो है अर्धा अर्धनारीश्वर, अर्धनारीश्वर जिनके लेखक जो है रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। तो इससे पहला प्रश्न है, संस्कृति के चार अध्याय किसकी कृति है? संस्कृति के चार अध्याय किसकी कृति है? तो ये रामधारी सिंह दिनकर जी की ही कृति है। ऑप्शन नंबर डी इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद आगे दूसरा प्रश्न है कि कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई है? तो रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई कृति जो है शुद्ध कविता की खोज, ऑप्शन नंबर ए दूसरा का सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई नहीं है? तो ये जो कृति नहीं लिखी हुई है उर्वशी तो इसी का है, व्हाट पीपल भी इसी का है, उसके बाद काव्य की भूमिका भी रामधारी सिंह दिनकर की ही लिखी हुई है। कौन सी नहीं है? तो साकेत नहीं है। कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई नहीं है? तो साकेत, ऑप्शन नंबर डी इसका उत्तर हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो ये जो कृति है उर्वशी, उर्वशी के लिए उनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ। पांचवा प्रश्न है, दिनकर का जन्म कब हुआ था? दिनकर जी का जन्म 23 सितंबर 1908 ईस्वी को हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा। दिनकर किस युग के कवि हैं? तो ये जो है छायावादोत्तर युग के कवि हैं, छायावादोत्तर युग, ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो जाएगा। सातवां प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। रामधारी सिंह दिनकर की रचना अभी आप चैप्टर ही देख रहे हैं अर्धनारीश्वर, तो इनकी रचना जो है अर्धनारीश्वर है। ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा। उसके बाद आठवां प्रश्न है कि अर्धनारीश्वर जो है शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? तो इनके निबंधकार भी जो है ये रामधारी सिंह दिनकर जी ही हैं, क्योंकि इन्होंने लिखा अर्धनारीश्वर एक निबंध है जिनके निबंधकार रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। नौवां प्रश्न है, कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखी गई है? तो ये जो कृति लिखी गई है आपका हारे को हरिनाम, ये रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखी गई है। दसवां प्रश्न है, कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की नहीं है? तो नहीं है तो इसमें आपका जो डी देख रहे हैं ऑप्शन नंबर प्रिय प्रवास, ये इनकी कृति नहीं है। बाकी जो आप देख रहे हैं उर्वशी, परशुराम की परीक्षा, नील कुसुम, ये सभी रामधारी सिंह दिनकर की कृति है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, दिनकर किस युग के कवि हैं? तो अभी आपको बता दिया गया छायावादोत्तर युग के कवि हैं। ग्यारह का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
बारह नंबर प्रश्न है कि अर्धनारीश्वर किसका कल्पित रूप है, मतलब किसका कल्पित रूप है? तो ये जो है शंकर और पार्वती का कल्पित रूप है। अर्धनारीश्वर मतलब आधा नारी आधा पुरुष, तो ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा, शंकर और पार्वती का जो है कल्पित रूप है। तेरह नंबर प्रश्न है, दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो तेरह का आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उर्वशी पर, जो कि आपको पहले भी बता दिया गया है। चौदह नंबर प्रश्न है, युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्य कृति है। तो युद्ध और शांति की समस्या पर जो लिखी गई काव्य कृति है वो है कुरुक्षेत्र, जो रामधारी सिंह दिनकर जी के द्वारा ही लिखा गया है। अर्धनारीश्वर जो है ये कल्पित रूप है, तो शिव और पार्वती का, जो कि ऊपर मैंने आपको अभी बता दिया है, रिपीट हो गया है तो कोई बात नहीं, आप लोग समझ लीजिए। सोलह नंबर क्वेश्चन है, गांधारी थी, तो गांधारी जो थी वो दुर्योधन की माँ थी। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जो इसका अर्धनारीश्वर चैप्टर का अंतिम प्रश्न है, प्रेमचंद थे, तो इससे इसका आंसर बताने से पहले बस आप लोगों से यही रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसी तरह के वीडियो अपडेट प्राप्त करने के लिए आप चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बाकी आगे के वीडियो को प्राप्त करने के लिए कमेंट करके अवश्य बताइएगा। तो चलिए देख लेते हैं, प्रेमचंद थे, प्रेमचंद जो है एक कथाकार थे, प्रेमचंद एक कथाकार थे, तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आशा करते हैं आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों तक इसे शेयर अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में इसी तरह के क्वेश्चंस के आंसर के साथ, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय Bharat। Thank you, thank you so much.